कल्पना पटवारी एक भारतीय प्लेबैक सिंगर हैं, जो असम, भोजपुरी, पंजाबी, उड़िया, गुजराती, मराठी और बॉलीवुड फिल्मों में आइटम सॉन्ग करने के लिए जानी जाती हैं। कल्पना पटवारी का जन्म 27 अक्टूबर 1978 को असम के बरपेटा जिले के सोरभोग गांव में एक मध्यवर्गीय परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम विपिन नाथ पटवारी है, जो पेशे से एक गायक है। वहीं उनकी माता जी का नाम जोयमती पटवारी है, जो कि एक गृहिणी है। इन्होंने कॉटन कॉलेज से अंग्रेजी साहित्य में अपनी पढ़ाई पूरी की। कल्पना पटवारी को बचपन में संगीत से कोई लगाव नहीं था, लेकिन उनके पिता एक लोक गायक होने के नाते चाहते थे कि उनकी बेटी भी एक सिंगर के रूप में अपनी पहचान बनाए, जिसके चलते उन्होंने चार साल की उम्र में ही कल्पना को संगीत के स्टेज पर ला खड़ा किया। धीरे धीरे कल्पना की भी रुचि संगीत की ओर बढ़ती गई और फिर उन्होंने संगीत में अपना करियर बनाने का फैसला किया। फिर उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में लखनऊ के भातखंडे संगीत संस्थान से भारतीय शास्त्रीय संगीत में संगीत का अभ्यास किया। कल्पना अपने संगीत के शुरुआती दिनों में असम में होने वाले छोटे मोटे प्रोग्राम में अपने पिता के साथ लोकगीत गाया करती थीं। बारह साल की उम्र में ही असम में होने वाले स्टेज प्रोग्राम में भोजपुरी सॉन्ग हम ना जयबै ससुर घर में बाबा और रात सपना दिखाई दिया हमको गाना गाने के बाद उनका मन भोजपुरी इंडस्ट्री की ओर और बढ़ता गया। कल्पना भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में आने से पहले ऑल इंडिया रेडियो और दूरदर्शन चैनल पर गीत गाया करती थीं। कल्पना ने अपने तमिल फिल्म सॉन्ग की शुरुआत वर्ष 1999 की तमिल फिल्म ताजमहल में थिरुपाची अरुवाला से की। कल्पना वर्ष 2001 में सपनों के शहर मुंबई आ गई थी, जहां उनका संघर्ष चल ही रहा था कि उन्हें पंजाबी, राजस्थानी और उड़िया जैसे कई सारे गानों में आवाज देने का मौका मिला था। इसी बीच उन्हें भोजपुरी गीत गाने का ऑफर मिला। उन्होंने अपने असामी म्यूजिक एल्बम की शुरुआत वर्ष 2002 की असामी फिल्म कन्यादान में नीला नीला गाने से की। कल्पना पटवारी ने 20 से 21 साल की उम्र में भोजपुरी फिल्म जगत में अपना पहला कदम रखा था। उन्होंने अपने भोजपुरी म्यूजिक एल्बम की शुरुआत वर्ष 2003 में भोजपुरी सॉन्ग ए गणेश के पापा से की थी। कल्पना पटवारी को भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में भोजपुरी भक्ति सॉन्ग ए गणेश के पापा से काफी पहचान मिली।
कल्पना पटवारी ने अपने भोजपुरी फिल्म करियर की शुरुआत वर्ष 2006 की भोजपुरी फिल्म चलत मुसाफिर मोहलियाओरे में भोजपुरी स्टार दिनेश लाल यादव के साथ जानकी के किरदार से की। कल्पना पटवारी भोजपुरी जगत की पहली ऐसी भोजपुरी गायिका हैं जो खाटी बिरह के वर्षों पुरानी परंपरा को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर पेश करती हैं। कल्पना पटवारी भिखारी ठाकुर को अपना गुरु मानती हैं और उनके जीवन और कार्यों पर आधारित एल्बम बनाया करती हैं। कल्पना को वर्ष 2013 में एक डॉक्यूमेंट्री भोजपुरी फिल्म विदेसिया इन मुंबई में देखा गया था। यह फिल्म 8 दिसंबर 2013 को रिलीज हुई थी। इस फिल्म में प्रवासी मजदूरों को मुंबई में बसते हुए दिखाया गया है। कल्पना ने वर्ष 2008 के टीवी रियलिटी शो जुनून कुछ कर दिखाने का में भाग लिया था, जिसका प्रसारण एनडीटीवी के इमेजिन चैनल पर हुआ था। कल्पना पटवारी भोजपुरी फिल्म जगत की पहली महिला गायिका हैं, जिन्हें इंडियन अराइवल डे के लिए सांस्कृतिक मामले में मंत्रालय द्वारा लैटिन अमेरिकी देशों में पंद्रह दिन की यात्रा के लिए बुलाया गया था, जहां उन्होंने छपराहिया पूर्वी स्टाइल में गाना गाया और जिनके गाने को रिकॉर्ड भी किया गया था। इससे पहले इस स्टाइल में पुरुष गायकों की ही आवाज रिकॉर्ड की गई थी। कल्पना पटवारी को भोजपुरी फिल्म जगत में भोजपुरी क्वीन के नाम से भी जाना जाता है। कल्पना पटवारी ने भोजपुरी, मराठी, हिंदी और तमिल जैसे कई भाषाओं की फिल्मों में अपनी पहचान बनाने के बाद जुलाई 2018 में पटना के भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर में जाकर अमित शाह और बिहार के उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी की अध्यक्षता में भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ली। कल्पना पटवारी अब तक लगभग 30 से भी ज्यादा भाषाओं की फिल्मों में काम कर चुकी हैं। कल्पना पटवारी भोजपुरी के लगभग सभी स्टार के साथ काम कर चुकी हैं। कल्पना पटवारी के परिवार की बात की जाए तो इनके परिवार में इनके पति परवेज खान और उनके दो बच्चे हैं, अस्तुपी खान और श्रीमत पी खान।